नाउस्कार मैं इस पेशे में जिनके सामने बड़ा हुआ हूँ वो आज मेरे सामने हैं तो मेरा फर्ज बनता है कि मैं उनके नाम के साथ शुरुवात करूँ उमा सुधीर और टीए सुधीर यहां इस हॉल में बैठे हैं आप सभी का शुक्रिया मैं हैरान हो रहा था कि इस दोर में वो कौन लोग हैं जो सुनना चाहते हैं बोलने वालों वाले को इतना गुमान हो गया है कि वो किसी की सुनना ही नहीं चाहता है तो हम यह मान कर बैठे थे कि कोई सुनने वाला नहीं है अब इस देश में सिर्फ बोलने वाला है पर आप इतनी बड़ी संख्या में आए और किसी को सुनने के लिए दिल्ली से बुलाया है तो कोई बात होगी आप में इतनी तो बात होगी कि आपको सुनने से डर नहीं लगता है भले ही बोलने वाले को डर लगता हो तो जब तक सुनने वाले नहीं डर रहे हैं तब तक खुल के बोलना चाहिए और यह अच्छा संकेत है मुझे नहीं मालूम कि आप पहले भी सुनना चाहते थे या नहीं चाहते थे लेकिन अभी आप जब सुनने के लिए तयार हैं तो बोलने वालों को बोलना चाहिए हम जिस दिल्ली से आए हैं वो आज कल दो तरह की बाते करती है कि हम डर के मारे बोलते नहीं है और दूसरा कोई बोल देता है तो उससे जाकर जरूर पूछती है दिल्ली तुम्हें बोलने से डर नहीं लगता है तो यह माहौल है तो हम यह एक यात्रा तै कर रहे हैं दरसल हमें सोचना चाहिए कि हमें डर क्यों लगता है क्या किसी नेता से डर लग रहा है या सिस्टम से डर लग रहा है सिस्टम से क्यों डर लग रहा है क्या हमारे भीतर कोई राज है जिसके बाहर आ जाने से हम डर रहे हैं हो सकता है हिंदूस्तान की जनता को जो सिस्टम मिला है और जिस तरह की नाइंसाफियां सिस्टम इस जनता पर थोपता है मुम्किन है कि आप सब के कुछ राज हों जिसके डर से आप ना बोल रहे हूं लेकिन इसके बाद भी आप सब पर ये जवाबदारी है कि भारत के लोगतंत्र के लिए आप बोलेंगे अगर आप भारत के लोगतंत्र के लिए नहीं बोलेंगे तो आपके भीतर जो छोटे किसी अपराद का डर बैठा हुआ है उससे बड़ा अपराद ये हो जाएगा कि आपने भारत के लोगतंत्र के लिए नहीं बोला तो अपने छोटे अपराद के लिए एक और बड़ा गुना करने से खुद को बचा लिजिए और पूछिए सवाल कि कब तक हम नेता का विकल्प नेता में ढूंडते रहेंगे सिस्टम का विकल्प सिस्टम में कब ढूंडना शुरू करेंगे थाना जिसे हम सरकारी संस्थान कहते हैं कोट युनिवर्सिटी जिसे आज कल हम तीन चार वाइस चांसलर के चेहरे से जानते हैं उनके अजीब और गरीब बयानों से जानते हैं आप कोई भी इदारा ले लिजे इस देश में वो आपको अकेला करने के लिए तोड़ देने के लिए सक्षम है फर्जी मुकदमों में फसा देना वर्षों तक आपको अदालतों में टहलाना और जीतने पर मीडिया एक दिन का जश्न बनाता है कि इनसाफ की जीत हुई है लेकिन जो जीतता है वो दर असल घर जाकर वर्षों तक फिर से करजा चुकाता है तो बहतर ये है कि हम नेता का विकल्प न मांगे हम सिस्टम का विकल्प मांगे और एक ऐसा सिस्टम हो जो हमारे हाथ में रहे सत्ता भले नेता के पास रहे लेकिन सिस्टम हमारे साथ रहे वर्ना हम इस डर को कभी नहीं जीत सकते हैं सिस्टम पर कबजा करेगा नेता, मेनुपलेट करेगा और वो आपको डराता रहेगा इसके दो उधारन है 29 सितंबर को मुंबई हाई कोट ने CBI से पूछा कि सुहराबुद्दीन केस में जो फर्जी एंकाउंटर है उसमें जो बड़े अफसर, IPS अफसर बरी हुए है ट्राइल कोट से उनके खिलाब आप अपील कब करेंगे ये खबर सरकार का प्रोपेगेंडा करने वाले एंकरों के सामने से नहीं गुजरी थी और ना गुजरेगी अब सिबी आई ने ट्राइल कोट के फैसले के खिलाब अपील की है मगर जो जूनियर अधिकारी दरोगा स्तर के अधिकारी जो बड़ी हुए थे फर्जी एंकाउंटर के मामले में उनके खिलाब अपील की है लेकिन जो IPS officer बरी हुए हैं उनके खिलाफ अपील नहीं कि तो ये देश की CBI के चश्मे के पास एक चश्मा है उस चश्मे के दो नमबर है एक नमबर के चश्मे से उसे trial court के बाद high court नजर आता है और दो नमबर के चश्मे से उसे trial court supreme court नजर आता है दूसरा संजोग देखिए कि करनाटक high court के justice जैंत पटेल को इस्तिफा देना पड़ता है जिनका संबंद एक ऐसे फैसले से है जो वो गुजरात से संबंदित है इस रच जहां के मामले से उन्होंने इस मामले में फर्जी एंकाउंटर के मामले में CBI जाच के आदेश दिये थे असलियत क्या है वो जानते होंगे या दुनिया जाने मंगर ये संजोग बहुत खतरनाक है कि एक चीफ जस्टिस बनने लायक जस्टिस को इस्तिफा देना पड़ता है और हम चुप रह जाते हैं तो सिस्टम के लिए हम जब भी चुप रहेंगे अपने भीतर एक और डर का कमरा बनाएंगे इसलिए अपने भीतर डर का अपार्टमेंट मत बनाईए हिम्मत की बालकनी में आईए और जरा बोलिए बोलना बहुत जरूरी है